हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों ये हमारी एक्टिविटी शीट नंबर फोर्टीन है। ये हमारी एक्टिविटी शीट नंबर कौन सी हो गई? फोर्टीन हो गई। और ये जो हमारी आज की एक्टिविटी शीट की जो डेट है वो टू फैब है, दो फरवरी है। ये जो एक्टिविटी शीट है ये S C E R T के द्वारा दी गई है। आपका हंड्रेड डेज़ का रीडिंग कंपेन चल रहा है, जिसमें ये हमारा फोर्टीनथ नंबर की हमारी वर्कशीट है। इसमें आपको क्या करना है, आपका जो शब्दों का जो उच्चारण है उसको स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि आप अच्छे से बोल सकें और शब्दों को स्पीडली पढ़ सकें। तो ये जो हमारी एक्टिविटी शीट है ये सिक्स क्लास से एट्थ क्लास के सभी बच्चों के लिए है। यहाँ आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ आपको अपने टीचर का नाम लिखना है। तो देखो आज की जो हमारी वर्कशीट है वो इंग्लिश की है। तो आपको क्या करना है, या तो अपनी इंग्लिश की नोटबुक में करनी है या फिर आपने यदि अपनी एक कॉमन नोटबुक बनाई है तो उसमें आपको ये एक्टिविटी शीट करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वर्कशीट। दीज सिंपल थिंग्स. तो यहाँ पर कुछ सिंपल सी चीज़ें होती हैं जो हमें करने में बहुत अच्छी लगती हैं। तो देखते हैं आज की अपनी पोएम के बारे में। The simplest things in life are best. हमारी लाइफ के अंदर कुछ छोटी छोटी और सिंपल सी चीज़ें होती हैं जो हमें बहुत अच्छी लगती हैं और वो हमारे लिए क्या होती हैं, बिल्कुल बेस्ट होती हैं। ए पैच ऑफ ग्रीन, जहाँ भी हमें ग्रीन पैच दिखाई देता है, जैसे हरी हरी घास दिखाई देती है तो वो आँखों को कितनी शांति देती है। तो एक green of a patch of green क्या करता है, हमें खुशी देता है, एक शांति देता है। ए स्मॉल बर्ड्स नेस्ट, पक्षियों का एक जो छोटा सा घोंसला होता है वो उसको देखकर हम कितना खुश होते हैं। और drink of water fresh and cold, और जब गर्मियों का टाइम होता है उस टाइम कितनी गर्मी होती है और यदि उस टाइम हमें ताज़ा ठंडा पानी पीने के लिए मिल जाए तो कितना अच्छा फील होता है। उसके बाद है the taste of bread. Bread को खाने का जो टेस्ट होता है उसका अलग ही मज़ा होता है। अ सॉन्ग ऑफ ओल्ड, कुछ बहुत ही पुराने गाने होते हैं जो सुनने में बहुत ही हमें अच्छे लगते हैं। तो अ सॉन्ग ऑफ ओल्ड, कुछ पुराने गाने जो हमें सुनने में बहुत अच्छे लगते हैं। These are the things that matter most, ये वो चीज़ें हैं जो बहुत हमारे लिए मैटर करती हैं। The laughter of a child, आपने कभी भी देखा होगा यूट्यूब पे जैसे आप देखते हो या फिर किसी छोटे बच्चे को देखते हो, कोई छोटा बच्चा जब हमें हंसते हुए दिखाई देता है, जब यदि हमारा मूड भी ऑफ होता है तो उस छोटे बच्चे को या बच्चों को हंसते हुए देखकर हमारे चेहरे पर भी हंसी आ जाती है। अ फेवरेट बुक, वो बुक जो आपको पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। फ्लावर्स ग्रोइंग विल्ड, और फूल खिले हुए कितने अच्छे लगते हैं। A cricket singing in a shady book, और जो झिंगुर होते हैं वो क्या करते हैं, किसी कोने में जाके या छायादार जगह पे जाके जहाँ वो किसी को दिखाई ना दे वहाँ पे वो अपनी आवाज़ निकालते हैं। A ball that bouncing high, और एक बॉल जो आप फेंकते हो वो जब बहुत ऊंची जाती है, बहुत हाई बाउंस करती है, तो वो आपको बहुत खुशी देती है। अ समर शावर, और जब बहुत गर्मी होती है और गर्मियों के टाइम में जब बारिश आती है तो उस बारिश में नहाना हमें बहुत ही अच्छा लगता है। और रेनबो इन द स्काई, आकाश में जब इंद्रधनुष दिखाई देता है तो बच्चों को बहुत ही खुशी मिलती है उसको देख के। The touch of a loving hand, और जब कोई प्यार से हमें हमारे सिर पर हाथ रखता है या हमारी कमर थपथपाता है प्यार से तो हमें कितना अच्छा लगता है। एंड टाइम टू रेस्ट, और जब आप बहुत थके हुए होते हो और जब आप आराम करते हो तो वो टाइम बहुत ही अच्छा होता है, बहुत गुड फीलिंग देने वाला होता है। These simple things in life are the are best. ये छोटी छोटी सिंपल चीज़ें हैं जो हमारी लाइफ के लिए क्या है, बेस्ट हैं। तो ये थी बच्चों हमारी आज की वर्कशीट। आप देख लेते हैं हम आज इसके क्वेश्चन आंसर्स। इसमें क्या पूछा गया है, underline all the rhyming words in the poem. अब देखो इस पोएम में जो राइमिंग, राइमिंग का मतलब होता है कि जो एक जैसे साउंड के जो वर्ड होते हैं उनको हमें अंडरलाइन करना है। तो यहाँ पर देखो हम इसी में से वर्कशीट से ही देखते हैं। यहाँ पर है अब बेस्ट नेस्ट, एक जैसी साउंड है इनकी, बेस्ट और नेस्ट की। उसके बाद है यहाँ पर चाइल्ड हो गया, वाइल्ड हो गया, और उसके बाद देखो यहाँ पर मैंने क्या किया है, लिख दिए हैं। जैसे बेस्ट हो गया, best, nest, cold, old, child, wild, book, nook, rest, best. तो ये क्या है, सेम सेम सी आवाज़ वाले कुछ राइमिंग वर्ड्स हैं, इनको आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक में लिख लेना है। उसके बाद देखते हैं question number second. Question number second में पूछा गया है from the poem list all the simple things which give us joy. अब हमें इस पोएम से उन सभी सिंपल चीज़ों को लिखना है जो हमें खुशी देती है, जिनको करने में हमें आनंद आता है। तो ये यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। A patch of green, a small bird's nest, drink of water fresh and cold, taste of bread, old song, the laughter of a child, a favourite book, flowers growing wild, a cricket singing in a shady hook, nook, a ball that bounces high, a summer shower, a rainbow, rainbow in the sky, the touch of a loving hand and time to rest. ये क्या है, सारी की सारी यहाँ पर ये लाइंस हैं जो हमें करनी है। बाकी यहाँ पे सेम है जो मैंने यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो क्योंकि पहले तो हमारी वर्कशीट ज़्यादा आती थी, लेकिन अब आपकी जो वर्कशीट आ रही है वो बहुत ही एक दिन की हमारी एक ही वर्कशीट आ रही है। तो अभी हमें जो आंसर है आपको लिखने की भी प्रैक्टिस हो जाएगी, और इन वर्ड्सों को जब आप बार बार बोलोगे रीड करोगे तो आपकी बोलने की भी प्रैक्टिस होगी और आपकी राइटिंग भी सुंदर होगी। तो देखो सेम चीज़ है जो हमारी पोएम में थी, a patch of green, a small bird's nest, a drink of water fresh and cold, taste of the bread, the laughter of a child, favourite book, flower growing wild, ball that bounces high, summer shower, a rainbow in the sky, touch of a loving hand, time of the rest. तो ये सारे पॉइंट्स हैं जो आपको करने हैं। उसके बाद है add more to the list, for examples the cool breeze on a hot summer's day. अब यहाँ पर हमें और भी कुछ ऐसी ही चीज़ों को इसमें ऐड करना है जो हमें आनंद देती हैं। जैसे जब गर्मियों के दिनों में ठंडी हवा चलती है तो वो हमें कितना सुकून देने वाली होती है। तो ऐसी ही चीज़ें जो हमें बहुत अच्छी लगती हैं, तो यहाँ पर मैंने कुछ ऐड की हैं, आप इनको देख लीजिए। प्लेइंग और टॉकिंग विद योर पेट, तो यहाँ पर क्या होता है कि जब हम अपने पेट के साथ खेलते हैं या उनके साथ बात करते हैं तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है। Playing outside outdoor games with your friends, तो यहाँ पर बेटा देखो जब हम अपने दोस्तों के साथ आउटडोर गेम्स खेलते हैं, हमें वो गेम्स खेलते हुए बहुत ही उनके साथ इंजॉय करते हैं, खुशी होती है। हेल्पिंग ऑफ अदर्स, जो नीडी लोग हैं जिनको हेल्प की ज़रूरत है, जब हम उनकी हेल्प करते हैं तो हमें मन से बहुत ही खुशी होती है। Melting chocolates in your mouth, और जब आप चॉकलेट खाते हैं और वो चॉकलेट माउथ में मेल्ट होती है तो वो बहुत ही गुड फील करने वाली होती है। प्लांटिंग और gardening, gardening in your garden, और या फिर जब हम अपने गार्डन में, बगीचे में पौधे लगाते हैं या फिर अपने पौधों को ठीक करते हैं तो वो काम करके भी हमें बहुत अच्छा लगता है। तो ये थे आपके थ्री क्वेश्चंस। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, draw some of these and keep them in scrap book titled my favourite simple things in life. अब आपको क्या करना है, इनमें से कुछ पिक्चर्स आपको या तो जो आपकी स्क्रैप बुक है उसमें या फिर अपनी नोटबुक में ही आपको जो सिंपल चीज़ें हैं और आपको करने में बहुत अच्छा लगता है उनको अपनी नोटबुक में ड्रॉ करना है। जैसे आप यहाँ पे रेनबो ड्रॉ कर सकते हो, बारिश हो रही है तो यहाँ पे आप अम्ब्रेला को कर सकते हो, जो बॉल है हाई बाउंस कर रही है उसको कर सकते हो, झिंगूर की पिक्चर ड्रॉ कर सकते हो, जो आपको अच्छी लगती है वो पिक्चर आप ड्रॉ कर सकते हो। आपकी फेवरेट बुक्स हैं, बच्चों के हंसते हुए की पिक्चर है, ब्रेड का टेस्ट है, बर्ड्स का नेस्ट है, या फिर पैच ऑफ ग्रीन है, जो भी आपको अच्छी लगे वो पिक्चर आप अपनी नोटबुक में ड्रॉ कर सकते हो। तो बेटा ये थी आज की हमारी वर्कशीट, उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आई होगी। Thanks for watching video, have a nice day.